हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर किसी भी देश का इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी ना हो तो उस देश का कुछ वैसा ही हाल होता है जैसे कि आज के डेट में Pakistan का हो रखा है। USA Pakistan को आईएमएफ के द्वारा कुछ लोन दिलवाता है या खुद भी देता है और बदले में USA Pakistan को एज एन कठपुतली इस्तेमाल करता है। जब USA को अफगानिस्तान में अटैक करना था तो वो Pakistan को अपना एक मिलिट्री बेस बनाता है और जिसमें कि गवर्नमेंट ऑफ Pakistan भी बढ़ चढ़कर सपोर्ट करते हैं। और USA को जब मन करता है तब वो Pakistan के ऊपर कुछ sanctions भी लगा देता है। I am sure कि जो upsc या अदर स्टेट पीसीएस एग्जाम दे रहे हैं उनको पता है कि कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी क्या होता है। इस वीडियो में हम कुछ लिमिटेड एग्जाम्पल्स की मदद से समझेंगे कि आखिर में ये कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी क्या है और किस तरीके से Pakistan अपने फॉरेन पॉलिसी को बहुत हद तक USA को बेच दिया है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो 1978-79 में यूएस को और भी अलग-अलग यूरोपियन कंट्रीज को ये मालूम पड़ जाता है कि Pakistan न्यूक्लियर वेपन डेवलप करना चाहता है, और फाइनली 1998 में Pakistan अपने आप को डिक्लेयर करता है कि वो एक न्यूक्लियर कंट्री है। इस बीच में हम कह सकते हैं कि USA चाहे तो और भी अलग-अलग यूरोपियन कंट्रीज Pakistan के ऊपर sanctions लगा सकते थे, लेकिन उन लोगों ने चूज किया कि Pakistan के ऊपर sanctions नहीं लगाया जाएगा। इसका ये मतलब होता है कि Pakistan ने जो न्यूक्लियर वेपन डेवलप किया, कहीं ना कहीं USA और भी अलग-अलग यूरोपियन कंट्रीज का इसमें रजामंदी था। और वहीं दूसरी तरफ जब Pakistan आज अपने हिसाब से कुछ मिसाइल प्रोजेक्ट पे काम करता है तो उस प्रोजेक्ट को इक्विपमेंट्स कह ले या रॉ मटेरियल सप्लाई करने वाली कंपनीज के ऊपर sanctions लगा दिया जाता है। मतलब ये होता है कि Pakistan के ऊपर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली sanctions लगा दिया गया। अब कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी का मतलब क्या होता है कि कोई आपको खाना खिलाएगा और फिर बदले में आपको पीटेगा। कहने का मतलब है कि वो दो आपके कुछ दो या तीन या चार कुछ आपके रिक्वेस्ट को मान लेगा और फिर उस रिक्वेस्ट को मानने के बाद आपके ऊपर कुछ इस तरीके से प्रेशर क्रिएट करेगा कि ऐसा लगेगा आपको कि सामने वाले ने आपके ऊपर बहुत बड़ा एहसान कर दिया। ये पॉलिसी ब्रिटिशर्स किया करते थे जब वो भारत में थे, तो कुछ रिफॉर्म कर दिए, फिर बदले में कुछ ऐसे नियम कानून लेके आ गए जो कि उस रिफॉर्म से भी ज्यादा बेकार या खतरनाक था। कोई भी देश 100% सेल्फ सफिशिएंट नहीं होता है। कहने का मतलब है कि अगर आप किसी भी चीज को बनाते हैं तो आपको रॉ मटेरियल्स अलग-अलग जगह से मंगाने पड़ते हैं। ऐसा ही कुछ Pakistan के साथ भी है, या कह ले कि ऐसे ही कुछ पूरे दुनिया के साथ में है। अब रिसेंट जो sanctions लगाए गए हैं यूएस के द्वारा वो Chinese और Belarusian फर्म के ऊपर लगाए गए हैं। कहने का मतलब है कि अगर ये सब कंपनी Pakistan को रॉ मटेरियल्स सप्लाई ही नहीं करेंगे तो Pakistan का जो मिसाइल प्रोजेक्ट है वो खत्म हो जाएगा या रुक जाएगा। और बदले में क्या बोला गया है यूएस के द्वारा कि ये नॉन प्रोलिफरेशन है। कहने का मतलब है कि अभी जो करंट सिचुएशन हो रखा है, खास करके मिडिल ईस्ट में, उसके कारण कहीं ना कहीं ग्लोबल टेंशन बढ़ा है। तो अगर इसी बीच Pakistan weapon या बैलिस्टिक मिसाइल्स के प्रोजेक्ट के ऊपर काम करता है तो कहीं ना कहीं यूएस का ऐसा मानना है कि ग्लोबल टेंशन या रीजनल टेंशन बढ़ेगा। As a result US sanctions लगा के कहता है कि वो फर्दर मिसाइल डेवलपमेंट को रोकना चाहता है। जब USA अफगानिस्तान के ऊपर इन्वेड करता है या अटैक करता है तो ये वही Pakistan था जो बढ़ चढ़कर USA को सपोर्ट करता है। और इनफैक्ट Pakistan के जो आईएसआई है वो बढ़ चढ़कर कोलैबोरेट करते हैं यूएस के आर्मी के साथ। एज अ रिजल्ट ना ही तो अफगानिस्तान से तालिबान खत्म हुआ, ना ही तो यूएस का जो मिशन था वो सक्सेसफुल हुआ। एज अ रिजल्ट ये हो गया कि तालिबान पहले से और कहीं ज्यादा स्ट्रांग हो गया और अफगानिस्तान के जो तालिबान है या उनका जो आइडियोलॉजी है, सिमिलर आइडियोलॉजी वाले लोग जो Pakistan में हैं वो अब ओपनली Pakistan के सरकार को थ्रेट पहुंचा रहे हैं और चाहते हैं कि Pakistan में जो सत्ता रहे, हुकूमत रहे, वो उनके हाथ में आ जाए। तो कहने का मतलब है कि Pakistan का इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट हर साल इतना ज़्यादा खतरनाक होते जा रहा है कि Pakistan एज एन कंट्री सिर्फ वो मैप में ही दिख रहा। अगर थोड़ा सा आप इन डेप्थ पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि मल्टीपल ऐसे आर्म्ड ग्रुप्स बने हुए हैं विद इन Pakistan, जिसको कि कंट्रोल कर पाना बहुत हद तक अब इम्पॉसिबल होते जा रहा, जिसका कि बेस्ट एग्जाम्पल हम देख सकते हैं कि बलूचिस्तान प्रोविंस में जिस तरीके से Pakistan और चाइना के बीच में इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोग्राम साइन हो रखा है, कहने का मतलब है सी पैक, उसको बलूचिस्तान प्रोविंस में फॉर टाइम बीइंग रोक दिया गया है। अब क्योंकि Pakistan के पास अपनी कोई इकॉनमी है नहीं और इनकी इकॉनमी जो है वो डिपेंडेंट है आईएमएफ के ऊपर या बहुत हद तक यूएस या और भी अलग-अलग यूरोपियन ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर, और Pakistan ये उम्मीद करता है कि उनको इसी तरीके से कुछ लोन मिलता रहे और बदले में Pakistan यूएस के कहने पे कभी इसराइल को वेपन बेच दे, कभी यूक्रेन को बेच दे। और इनफैक्ट यूएस चाहता भी यही है कि Pakistan कुछ इसी तरीके से बन के रहे। यहाँ पे मैं किसी भी तरीके से Pakistan को ट्रोल करने का कोशिश नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैं कुछ वैलिड पॉइंट्स के मदद से समझा रहा हूँ या खुद भी समझ रहा हूँ कि अगर किसी भी देश का फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट ना हुआ तो उस देश का हाल वही होगा जो हाल Pakistan का हो रखा है। ये आप 20 अप्रैल का आर्टिकल देख सकते हैं जहां पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि Pakistan आईएमएफ से रिक्वेस्ट करता है 6 से 8 बिलियन लोन का। अब Pakistan को अगर ये लोन मिल भी जाता है तो Pakistan किस तरीके से इस लोन के पैसे को वापस करेगा? ना तो Pakistan के पास ऐसा कोई इकोनॉमिक पॉलिसी है, ना तो कहीं से ऐसा लग रहा कि Pakistan में कोई भी देश या कोई भी कंपनी इन्वेस्ट करना चाहेगा। तो मोर और लेस हम कह ले कि आईएमएफ को मालूम है कि ये सब पैसे उसे कभी वापस मिलने वाले हैं नहीं और कहीं ना कहीं ये सब लोन के पीछे USA का बहुत बड़ा हाथ है। और यूएस का हाथ है ये कहना भी गलत है। अगर आप अपने देश का फॉरेन पॉलिसी को इंडिपेंडेंट नहीं रख सकते हैं तो ये आपकी गलती होती है। 1950s के आसपास से ही यूएस Pakistan को फंड दे रहा था या इन अ वे Pakistan को इनडायरेक्टली अपना कॉलोनी बना रहा था, क्योंकि USA को यूएसएसआर से काउंटर करना था, क्योंकि उस वक्त Pakistan को बढ़ चढ़कर लोन और वेपन्स मिल रहे थे, तो शायद उसे ये लग रहा था कि ये सिलसिला चलता रहेगा, तो उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है अपनी फॉरेन पॉलिसी को इंडिपेंडेंट करने का। ये अक्टूबर 2023 का मैं आपको डेटा दिखा रहा हूँ, जहां पे आप साफ-साफ देख सकते हैं कि किस तरीके से यूएस के ट्रूप्स या उनके फैसिलिटीज ऑलमोस्ट सभी मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में मौजूद है, खास करके यूएई हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया। अगर आप ये जानने का कोशिश करेंगे कि आखिर में यूएस के ट्रूप मिडिल ईस्ट में क्या कर रहे हैं, तो आपको मालूम पड़ेगा पढ़ के कि ऑन डॉक्यूमेंट्स कुछ इस तरीके से लिखा गया है कि यूएस के ट्रूप्स मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में इसीलिए अवेलेबल हैं ताकि उस रीजन को सेफ एंड सिक्योर रखा जाए, और उनके ट्रूप्स का जो अवेलेबिलिटी है किसी भी देश में तो उस देश के रजामंदी के साथ है। तो कहने का मतलब है कि maybe Saudi Arabia on papers काफी स्ट्रांग दिखता होगा, लेकिन जिस तरीके से सऊदी अरेबिया यूएस के ट्रूप्स को अपने देश में बेस बना के रखा हुआ है, ये कहीं ना कहीं सऊदी अरेबिया के फॉरेन पॉलिसी के लिए भी अच्छा नहीं है। यही काम अगर कल को चाइना या रशिया करेगा तो उसको इस तरीके से प्रोजेक्ट किया जाएगा जैसे कि रशिया का अवेलेबिलिटी उस देश में ग्लोबल टेंशन या ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट को बढ़ाएगा। यहाँ पे मैं किसी भी तरीके से रशिया या चाइना को सपोर्ट नहीं कर रहा हूं, लेकिन जस्ट मैं एक पर्सपेक्टिव बता रहा हूं। अगर यूएस कहीं पे अटैक करता है तो वो सेल्फ डिफेंस होता है, और अगर वही अगर रशिया किसी पे अटैक करता है तो वो इन्वेजन हो जाता है। यूएस किसी के ऊपर फायर करता है तो वो सेल्फ डिफेंस होता है, वो रिटेलिएटरी होता है। तो ये सब कुछ पॉजिटिव वर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है अपने अपने एक्शंस को जस्टिफाई करने के लिए। तो अगर मैं इस वीडियो को कंक्लूड करूं तो एक चीज तो हमें समझ में आता है कि कुछ भी हो, हमें अपने फॉरेन पॉलिसी को अपने हिसाब से बनाना चाहिए और किसी के और किसी भी देश के ऊपर एक लिमिट के बाद डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए। खास करके डेमोक्रेटिक कंट्री में जितना इंपॉर्टेंस एक रूलिंग गवर्नमेंट का होता है, उतना ही इंपॉर्टेंस एक ऑपोजिशन का भी होता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.